सिरफ एककप सूजी सी आप बना सकते हो एकडम प्रिस्पी नास्का और एकडम तेस्टी हेल्दी और श्वाधिश्ट है सिरफ दो मिनट में यह नास्ता बन करके तयार हो जाएगा आप इसका प्रेपरेशन जो सकते हैं कोई पार्टी ओग रहा हो तो आप फिर इसके बाद उ एक चमच रिफाइंड आयल आप जो भी कुकिंग आयल खाते हैं यहां पर आप ले सकते हैं तो जब तेल आपका गरम हो जाए तो यहां पर हम डाल देंगे एक चमच जीरा और देखें एक चमच यहां पर हम सफेद तिल को आड करेंगे आप चाहे तो इसकी भी कर सकते हैं लेकिन इससे आप डालेंगे तो इसका टेस्ट जो है बहुत ही बढ़ी आएगा तो जब यह चटक जाहें तो यहां पर देखें हम आड करेंगे अदरक और लेशुन का पेस्ट और यहां पर हरी मिर्च हम जो है एक दम बारी कट कर लिए है और यहां इसी स्टेज पर हम यह डाल देंगे काली मिर्च आधा चम्मच हमने काली मिर्च को आड किया अब हम रेट चिली फ्लेक्स आड कर देंगे देखे आप तीखा अगर कम खाते हैं बच्छों के लिए बना रहे हैं तो आप इसकी भी कर सकते हैं और इसे थोड़ा पानी डाल देना है तो यहाँ पर हम एक कप पानी आइड करेंगे अब जब देखिए हमारा पानी अच्छी तरीके से जब गरम हो जाए पकने लगे तब इसमें हम सूजी को आइड करेंगे तो यहाँ पर देखिए अभी हम हाई फ्लेम पर इसे गरम होने देते हैं अब तक्रिबन यहां पर हमने अधा चमज नमक को क्या है और यहां कसूरी मेथी आइड कर लिया है यह कसूरी मेथी नहीं है तो आफारा धनिया भी आइड कर सकते हैं और इसे पकने देते हैं जब यहां पर हम सूजी को आइड करेंगे तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को जरूर से सस्क्राइब कर लिजेगा तो देखे यहां पर जिस बरतन से हमने सूजी लिया है उसी से हम एक कप पानी डालेंगे और दो चमच और हम इसमें इस्ट्राइड कर लिए हैं तो यहां पर देखे हम इसे एकदम इसे हम चलाते हुए पकाएंगे जब अच्छी तरीके से यह पक जाए और यह सूख जाए तो देखिए हमारा तक्रीबन जो है यह अब पक रहा है अब इसे चलाते हुए हम इसे पकाएंगे जब यह सूखने लगे न तब गयाश के फ्लेम को हम बंद कर देंगे यहां पर हम जो है फ्लेम को मीडियम टुहाई कर लिए हैं तो यहां पर देखिए इसे हम चलाते हुए पकाएंगे और अब यहां देखिए हमारा यह अच्छी तरीके से पक चुका है यह से दो मिनिट यहां लगता है और सूजी जो अच्छी तरीके से पानी को अबजर्ब कर लेती है तो यहां पर देखिए हमारा एकद तब तक यहाँ पर हम क्या करेंगे दो अलू लेंगे उबले हुए आलू हमने पहले से ही उबाल करके उसे फ्रीज में रख दिया था ठंड़ा होने के लिए तब तक हम इसे ठंड़ा होने देते हैं और आलू देखिए हमने इसे इसको हम छील लेंगे देखिए आप गरम आलू नहीं लीजिएगा अगर आपके पास है तो उसे ठंधा कर लीजिए आप पहले से आप बाल करके फ्रेजवा गरम रख दीजिए या बाहर ही रख दीजिए ठंधा आपको आलू ले लेना है तो इस तरीके से आप दोनों आलू छील लीजिए और प्रफट तयार हो जाता है अगर आपके पास ग्रेटर नहीं है तो आप मैसर से मैस कर सकते हैं अगर मैसर भी नहीं है तो आप कोई ग्लास कटोरी से लेके ऐसे अब उससे दबा दबा करके मैस कर लीजिए तो यहाँ पर देखिए हमने इसको इस तरीके से सारे आलू से हैं अब यहां देखिए इसे हम मिक्स करेंगे और आटा की तरह इसका एक डो लगा लेंगे अब इसे अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और आटा की तरह इसका डो बना लेना है देखिए ऐसा है कि अगर आपके हाथों में चीपक रहा हो तो आप क्या करें ना इस इसी तरीके से मैस कर लोगे और यहां पर जब आप डो बना लीजिए यहां पर हमारा जो सुझे ना बहुत हलका सा गरम है क्योंकि ठंडा होने के बाद उतने बढ़ियां से नहीं हो पाएगा इसलिए गरम-गरम में ही आप इस तरीके से कर सकते हैं इस तरीके से देखिए हमन में हाथ में लगा लिया था क्योंकि इतनी हात मेंृ लगता है कि इतना भी आप करो न तो भी आत में थोड़ा बहुत तो लगी जाता है और देखिए इसे हम रिष्ट के लिए रखेंगे 12 से 1-2 मिनिट तक तो फिर इसके बाद से थोड़ा आयल लएंगे हाथ में और इसे आथों बैसे लगा लेंगे और इसका हम एक देखी इतना बड़ा onset ऐसे । लूई बनाएंगे तो इसको पहले हम रोल करेंगे इसे ठक करके रख देते हैं और देखिए ये चकले पे आप स्लैप पे जिस पे आप लेना चाहें ऐसे आप पहले हम इसे दो भाग में करेंगे तो यहां पर देखिए हम दो भाग कर लेते हैं क्यूंकि इसे ज्यादा आपको मोटा नहीं बनाना है ऐसे आप कोई भी सेब दे सकते हैं लेकिन हम आपको यहां पर इस तरीके से रोल करेंगे रोल करते हुए इसको आपको बना लेना है इसके बाद देखी जब आप इस तरीके से कर लेंगे तो एक चाकू लेना है और उसे आपको इसे कट करना है छोटे छोटे क्यूब्स में इस तरीके से हम कट कर लेंगे और आप जो भी सेप देना चाते हैं आप दे सकते हैं लेकिन देखिए हमने इस तरीके से इससे कट कर लिया इसी तरीके से हम बागी कट कर लेंगे और जितनी जरूरत हो इतनी कॉंटिटी में आप बनाएए और यहां पर देखिए आयल हमारा गरम हो चुका है आप उसमें हम यह सारे क्यूब से डाल देंगे फटाफट दो मिनट में फ्रेंट्स ये बन जाता है और बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है इसे आप कई तरीके से भी बना सकते हो और देखिए आपको हमने बताया है कई वीडियो में इस तरीके से बताया है कि जब भी आप कोई चीज फ्राई करने के लिए डालते हैं तो तो जब वो अपने आप धीरे धीरे ऊपर आ जाता है तब उसे आप चलाना इस्टार्ट करें उसे देखिए आप तब इसके बाद चलाईए पलटिए और यहां पर हमने जो मीडियम टूलो फ्लेम किया है क्योंकि हाई फ्लेम पर यह जल जाएगा और देखिए इस तरीके से अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाएगा जब एक दम ब्राउन हो जाए तो देखिए इसे आप एक प्लेट में निकाल लीजे देखिए जब जैसे जैसे ठंडा होता हूँ ऐसे वैसे इसकी क्रिस्पनिस जो है बढ़ती जाती है और इसी तरीके से देखिए आपको गरम कीजिए उसमें डाली और इस तरीके से फ्राइब कर लीजे अब यहां हम अपना सेकेंड बैच भी देखिए यहां पर हम इसे फ्राइब करने के लिए डाल देते हैं तो इसे भी हमने कट कर लिया है और इसको भी हम डाल देते हैं और बहुत हीजी तरीके से देखिए ह अगर आपके चाकू में ज्यादा चिपक रहा हो तो आप आयल लगा सकते हैं तो हाथ से आप करेंगे तो आपके हाथ में चिपक जाएगा और इसी तरीके से जब एक से दो बिनिट बाद ये जो है अपने आप उपर आ जाता है तो इसको हम ऐसे फिर इसके बाद चलाएंगे और देखिए अच्छा तरीके से एक दम वहां सब ब्राउन क्रिश्पी हो चुका है हमने केवल दो बैस ही बनाया और उठा करके हमने फ्रेज में रख दिया है इसका डो जब हमारा इच्छा होगा फिर हम बनाएंगे कोई गेस्ट आएगा तो बना देंगे इसे आप 10 से 15 दिन तक रीजन में आप रह सकते हो जिसे कि वह जल्दी खराब नहीं होता है और अधर्वाइज आप ऐसे चाहें तो तुरंद बनाईए और इसे बना करके फ्राइब कीजिए होथ ही जल्दी से फटा फट बन जाता है टेस्ट में बहुत ही स्वाधिश्ट होता है तो फ्र कमेंट करते होनों तो हमें बहुत ही खुशी मिलती है और अच्छा भी लगता है और हमें भी अच्छा लगता है कि हमारे विवर्स हमें देख रहे हैं हमें पसंद कर रहे हैं तो आप प्लीज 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 जो है अपने कमेंट कीजिए और जरूर बताईएगा अपने इस्पीरियंस शेयर कीजेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थाइंक्यू बाइ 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 मिलते हैं नेश्ट रेसिपी के साथ नेश्ट वीडियो में आप अपनी प्रसंद की रेसिपी बता सकते हैं कि नेश्ट रेसिपी आप क्या देखना चाहते हैं बाइ बाइ झाल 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 झाल